हेलो फ्रेंड्स, आप सभी फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में बताएंगे कि अपने learner licence या फिर driving licence को डाउनलोड कैसे करें। तो आज के इस वीडियो में आपको मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाएंगे और step by step learner licence और driving licence दोनों को डाउनलोड करके स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए प्लीज़ पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और सामने के ही सर्च बार पे टाइप करना है Parivahan dot G O V dot in. Type करके सर्च करेंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा और यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलता है ड्राइवर्स learner licence, इस पे क्लिक करेंगे तो अगला पेज लोड हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हमें बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप फ़ोन में यूज़ कर रहे हैं तो इसको डेस्कटॉप साइट में ओपन कर लीजिएगा। उसके लिए थ्री डॉट पे क्लिक करना है और डेस्कटॉप साइट सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों ये डेस्कटॉप साइट में ओपन हो चुका है। अब आपको जूम करना है और जूम करके लेफ्ट साइड में ऊपर में आना है। तो यहाँ पे हमें दोनों ऑप्शन मिल जाता है, learner licence का भी और driving licence का। तो एक एक करके बताते हैं। सबसे पहले learner licence download करके दिखाएंगे, उसके बाद driving licence download करके दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले learner licence पे क्लिक करना है और बीच में एक ऑप्शन मिलेगा print learner licence form three, इस पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे जूम करके दिखाएं तो learner licence download करने का दो मेथड दिया गया है, या तो आप एप्लीकेशन नंबर से डाउनलोड कीजिए या फिर learner licence के नंबर से डाउनलोड कीजिए। तो आपके पास अभी जो चीज़ अवेलेबल है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मेरे पास एप्लीकेशन नंबर है तो इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर एप्लीकेशन नंबर को इंटर करना है ऊपर वाले में और नीचे वाले में अपने डेट ऑफ बर्थ को इंटर करना है और फिर सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा। तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर का लास्ट फोर डिजिट यहाँ पे शो हो रहा है, आप यहाँ से चेक कर लीजिएगा और फिर ओके वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा। ओटीपी को यहाँ पे इंटर करना है, फिर सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं कि learner licence आ चुका है। इसको फ़ोन में सेव करने के लिए थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो फ़ोन में ये डाउनलोड हो जाएगा।
इसको आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है। और ड्राइविंग करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप अभी लर्निंग में हैं, गाड़ी सीख रहे हैं, तो गाड़ी सीखते समय आपको एक ऐसे बंदे को पीछे बैठाना है जिसके पास ऑलरेडी Driving Licence हो, ताकि वही तो आपको गाइड कर पाएगा। जिसके पास Driving Licence है वो मतलब ट्रेंड है, उसको पहले से गाड़ी चलाने आता है, तो वो आपको गाड़ी सिखा रहा है, इसका मतलब ये होता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि Driving Licence Download कैसे किया जाता है। तो उसके लिए बैक आ जाते हैं, जहाँ पे हम आपको बताए हैं कि लेफ़्ट साइड में ऊपर में दोनों ऑप्शन मिलता है, learner licence के लिए भी और Driving Licence के लिए भी। तो learner licence तो अभी डाउनलोड करके पूरा बता ही दिए, अब बताते हैं कि Driving Licence Download कैसे करते। तो उसके लिए Driving Licence पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रिंट Driving Licence का ऑप्शन आ रहा है, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फिर से वही स्टेप को फॉलो करना है, अपना एप्लीकेशन नंबर को इंटर करना है और डेट ऑफ बर्थ को इंटर करना है और सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डीएल डाउनलोड ना होके एक एरर आ रहा है, वो क्या है पढ़ के बताते हैं। DL print download option not available for this state, इस राज्य में डीएल डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं है। इसका मतलब तो ये हो रहा है, पर डीएल डाउनलोड इसलिए नहीं हो रहा है कि हमने डीएल के लिए अप्लाई तो कर दिए हैं पर वो अप्रूव नहीं हुआ है, और जैसे ही अप्रूव हो जाएगा उसके बाद इसी तरीके से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा स्टेटस अभी पेंडिंग बता रहा है, तो स्टेटस को कैसे चेक करते हैं इसके ऊपर एक अलग वीडियो बनाएंगे जिसमें बताएंगे स्टेप बाय स्टेप कि अपने Driving Licence का या फिर learner licence का स्टेटस कैसे चेक किया जाता है। तो उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और किसी अगले टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसके ऊपर वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। और आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।